वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में follow करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. I am Ichha Mishra और ये हमारी series चल रही है uppcs prelims के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। और अब आपका एग्जाम बहुत ही पास है, तो प्रयास कीजिएगा कि जब आप वीडियो देखें तो उसी में आप चीज़ों को लर्न कर लें। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको कवर किया जा रहा है, साथ में उनसे संबंधित uppsc और upsc दोनों में ही जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको भी यहाँ पर इंक्लूड करने की कोशिश की गई है। बाइलिंगुअल series चल रही है हमारी, आप हिंदी मीडियम के हों या इंग्लिश मीडियम के, दोनों लोग ही इससे बेनिफिट ले सकते हैं। एंड आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं और uppcs के द्वारा कंडक्ट कराए जा रहे एग्जाम्स जैसे pcs, ro, aro, beo, इन सभी के लिए क्रैश कोर्सेज अवेलेबल हैं। इनको ज्वाइन कर कर आप अपने सिलेक्शन के चांसेस को बढ़ा सकते हैं। साथ में यूकेपीएससी, एचसीएस और बीपीएससी जैसे एग्जाम्स के लिए भी क्रैश कोर्सेज अवेलेबल हैं, उनको ज्वाइन करके भी आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। और इनसे संबंधित अधिक जानकारी आपको गिवन नंबर्स पर मिल जाएगी। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे free telegram चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो इसे जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि चैनल से संबंधित सभी अपडेट्स आप तक इजीली पहुंच सकें। तो आइए हम देखते हैं आज हम क्या देखेंगे। वैसे तो हम देख रहे थे वाइसरॉयज का टॉपिक और थोड़ा सा बचा था वो, लेकिन उससे पहले मैं ये जो इम्पोर्टेंट डेज वाला टॉपिक बचा था उसको आज कवर करवा दूंगी और नेक्स्ट वीडियो में हम फिर जो वाइसरॉयज बचे हैं उनको करेंगे और उसके बाद हम मेडिवल हिस्ट्री का भी थोड़ा सा देखेंगे, राइट। तो आप लोग परेशान मत होइएगा, बस साथ में जितना करवाया जा रहा है उसको अच्छे से कर लीजिए ताकि इनसे संबंधित अगर कोई क्वेश्चन आए तो वो आपका गलत ना हो। तो पहले वीडियो में हमने नवंबर तक देख लिया था, मार्च से स्टार्ट कर कर नवंबर तक सब कुछ कंप्लीट कर लिया था। अब हम अक्टूबर के डेज देखेंगे जितने भी इंपॉर्टेंट हैं। ऐसे तो बहुत सारे हैं लेकिन जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैंने उन्हीं को केवल यहाँ पर इंक्लूड किया है। तो फर्स्ट अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है international day of older persons, यानी कि वृद्ध व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। और इसकी थीम क्या है? Resilience of older persons in a changing world, यानी बदलती दुनिया में वृद्ध व्यक्तियों की लोचशीलता। देखिए ओल्ड भी, ओल्ड में अगर आप ऐसे लिखेंगे तो ओ एल डी ऐसे आएगा, इसको अगर आप उल्टा कर लें तो ये वन अक्टूबर का ओ, वन और अक्टूबर का ओ, इस तरह से आप थोड़ा सा रिलेट कर लेंगे तो ओल्डर से आपका वन अक्टूबर निकल आएगा। और इसी दिन हम मनाते हैं international day of older persons. दो अक्टूबर को हम स्वच्छ भारत दिवस मनाते हैं, ये आप सब लोगों को पता है। और दो अक्टूबर को ही हम मनाते हैं इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे। ये दोनों दिन इसलिए मनाए जाते हैं क्योंकि इस दिन हम गांधी जयंती भी मनाते हैं और इसी उपलक्ष्य में हम ये दोनों दिन भी सेलिब्रेट करते हैं। तीन अक्टूबर को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड हैबिटेट डे।
ठीक है, देखिए हर दिन की आपके लिए थीम इंपॉर्टेंट नहीं है, जो थीम्स इंपॉर्टेंट है उसको हम डिस्कस करेंगे। बाकी आप डेज देखते हुए चलिए। इंटरनेशनल नॉन वायलेंस और स्वच्छ भारत दिवस 2 अक्टूबर को हो गया है। 3 अक्टूबर को वर्ल्ड हैबिटेट डे और 4 अक्टूबर को वर्ल्ड एनिमल डे के रूप में, यानी कि विश्व पशु दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए वैसे तो हर चीज के लिए ट्रिक संभव नहीं है, लेकिन अभी आप एक इनको देखते हुए चलिए, फिर मैं थोड़ी सी ट्रिक बताने की प्रयास करूंगी अक्टूबर वाले डेज का, एक सीक्वेंस आपको लर्न हो जाएगा। ठीक है, तो ये विश्व आवास दिवस 3 अक्टूबर को, विश्व पशु दिवस 4 अक्टूबर को। उसके बाद 4 से 10 अक्टूबर के बीच में क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड स्पेस वीक। इसकी थीम क्या थी? स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी। विश्व अंतरिक्ष सप्ताह मनाया जाता है और अंतरिक्ष और स्थिरता इसकी थीम है। 5 अक्टूबर को मनाया जाता है नेशनल डॉल्फिन डे। ये 2 बार पूछा गया है prelims में, घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा गया है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि हम 5 अक्टूबर को क्या मनाते हैं? नेशनल डॉल्फिन डे। और 5 अक्टूबर को हम वर्ल्ड टीचर्स डे मनाते हैं। अपना नेशनल टीचर्स डे हम 5 सितंबर को मनाते हैं, एक महीने बाद हम फिर वर्ल्ड टीचर्स डे मनाते हैं। उसके बाद 7 अक्टूबर को हम क्या मनाते हैं? वर्ल्ड कॉटन डे। ठीक है, तो अब ये 7 अक्टूबर तक हम कैसे लर्न कर सकते हैं, एक थोड़ी सी ट्रिक हो सकती है। सबसे पहले 1 अक्टूबर से हमारा शुरू होता है older day, international day of older person. ये आपको लर्न हो गया है, ओल्डर से मैंने ट्रिक बता दी है। 2 अक्टूबर को गांधी जयंती होती है, उस दिन छुट्टी होती है, उस दिन कुछ नहीं। ठीक है, उसके बाद ये जो ओल्डर लोग हैं इनके पास अपना आवास नहीं है। एक दिन हमने छोड़ दिया, उसके बाद 3 अक्टूबर में आए और हमने सोचा, हमने देखा कि आजकल जो बूढ़े लोग हो रहे हैं, ओल्डर पीपल, उनके पास अपना आवास नहीं है, तो 3 अक्टूबर को हमने आवास दिवस मनाया, विश्व आवास दिवस। और फिर हम जब उनके पास आवास नहीं है तो वो क्या कर रहे हैं, उनको वो मजबूर हो गए हैं कि वो पशुओं के साथ रहें। देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ हमारी ट्रिक चल रही है। तो जब आवास नहीं होगा तो उनको किसके पास रहना पड़ेगा? पशुओं के साथ। 4 अक्टूबर को पशु हो गया, और 4 अक्टूबर में पशु, और अगले दिन हम कह रहे हैं कि पशुओं में भी कौन? डॉल्फिन जैसे पशु के साथ उनको रहना पड़ रहा है। ठीक है, तो पहला अक्टूबर ओल्डर दिन हो गया, दूसरे दिन छुट्टी हो गई, कुछ नहीं हुआ। 3 अक्टूबर को हमने कहा कि ओल्डर लोगों के पास कोई आवास नहीं है। फिर अगले दिन हमने कहा कि उनको पशुओं के साथ रहना पड़ रहा है, और फिर उसके अगले दिन हमने कहा कि वो डॉल्फिन जैसे पशुओं के साथ रह रहे हैं। इस तरह से एक बहुत ही वियर्ड सी स्टोरी है, लेकिन आपके दिमाग में कुछ फ्रेम हो गया होगा टाइमलाइन। तो अब आप 1, 3, 4 और 5 के ये जो सीक्वेंस है डेज का वो नहीं भूलेंगे। ठीक है, और 4 से 10 अक्टूबर के बीच में हमने वर्ल्ड स्पेस वीक मना ली है, स्पेस और सस्टेनेबिलिटी इसकी थीम थी। 5 अक्टूबर को हमने देख लिया है कि वर्ल्ड टीचर्स डे है, एक महीने बाद एग्जैक्टली। और उसके बाद 7 अक्टूबर को हम कैसे लर्न कर सकते हैं कि 5 अक्टूबर तक वो डॉल्फिन के साथ रह रहे थे, ठीक है, पशु में डॉल्फिन के साथ, उसके बाद फिर वो एक दिन रुके, रहने लगे, और उसके बाद कहीं से उनको कॉटन के कपड़े मिल गए। ठीक है, तो कॉटन के कपड़े पहनकर रहने लगे। इस तरह से आप थोड़ी सी टाइमलाइन बना लीजिएगा। एक चीज याद रखिएगा, ये नेशनल डॉल्फिन डे है और ये वर्ल्ड कॉटन डे था, और ये सारे वर्ल्ड हैबिटेट और वर्ल्ड एनिमल डे है। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे आठ अक्टूबर पे आते हैं हम। आठ अक्टूबर को दो दिन मनाए जाते हैं, इंडियन एयरफोर्स डे और world migratory bird day. Air force भी एयर से संबंधित है और बर्ड्स भी हवा में ही उड़ती हैं, तो दोनों ही दिन कब मनाए जाते हैं? एट अक्टूबर। एट अक्टूबर को दो चीजें मनाई जाती हैं, इंडियन एयरफोर्स डे और वर्ल्ड माइग्रेटरी डे। नौ अक्टूबर को क्या होता है? पोस्ट डे। ठीक है, देखिए पोस्ट ऐसे लिखा जाता है और नाइन आपका ऐसे लिखा जाता है, तो याद रखिएगा नौ तारीख को होता है नौ अक्टूबर को। पोस्ट में ओ आ रहा है, अगला अक्टूबर हो गया है, ठीक है, पोस्ट में अगला ओ है तो इससे आप अक्टूबर रिलेट कर लीजिएगा। नौ अक्टूबर वर्ल्ड पोस्ट डे मनाया जाता है। देखिए मेरा प्रयास है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इसमें अगर कोई क्वेश्चन आए तो वो आपका गलत नहीं होना चाहिए, आपको साथ में चीजें लर्न हो जाएं। हिंदी वाले भी देखते हुए चलें और अगर आप डार्क से नहीं लर्न कर पा रहे हैं तो इतना तो आप ध्यान रख सकते हैं पोस्ट डे, ठीक है, तो आपका आंसर सही होना चाहिए कुल मिलाकर एग्जाम में। उसके बाद दस अक्टूबर को हम क्या देख रहे हैं? World mental health day. देखिए तो दस अक्टूबर को वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे हो गया और ग्यारह अक्टूबर को हो गया इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे। तो फिर इसको हम कैसे याद रख सकते हैं? इसके लिए आप ऐसे लिख सकते हैं, देखिए दस अक्टूबर मतलब क्या होता है? दस और दस, दसवां महीना भी है और दस तारीख भी है, तो दस और दस की जो इंपॉर्टेंस ना समझ पाए, दस और दस की इंपॉर्टेंस जो ना समझ पाए, उसको कुछ मेंटल इश्यूज हो सकते हैं, उसको कुछ मेंटल हेल्थ में प्रॉब्लम, मानसिक उसके स्वास्थ्य में गड़बड़ हो सकती है, जो दस और दस जैसा इजी और अच्छा नंबर ना समझ पाए, ठीक है। तो इसलिए हम दस अक्टूबर को क्या मनाते हैं? वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे। और जिसको दस दस को प्रॉब्लम हो गई तो वही ऐसा होगा जो गर्ल चाइल्ड को इंपॉर्टेंस ना दे, अदरवाइज जो अच्छा इंसान होगा नॉर्मल, वो गर्ल चाइल्ड की इंपॉर्टेंस को समझेगा, ठीक है। तो ये बस कहानी है, इसमें प्लीज ऑब्जेक्शन मत कीजिएगा। फिलहाल मेरा प्रयास है कि आप लोग लर्न कर लें। तो दस अक्टूबर को मेंटल हेल्थ डे हुआ, दस दस को मेंटल हेल्थ मनाया और अगले दिन फिर हमने उसी व्यक्ति को गर्ल चाइल्ड की इंपॉर्टेंस के बारे में समझाया। ग्यारह अक्टूबर को इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे हो गया है, ठीक है। तो इससे हमें थोड़ा ये याद रहेगा। उसके बाद हम देखते हैं तेरह अक्टूबर को हम क्या मनाते हैं? International day of disaster risk reduction, तेरह अक्टूबर। तो इसको ऐसे ही याद रख लीजिए कि तेरह अक्टूबर को क्या मनाते हैं? International day of day for disaster risk reduction. दो तीन बार बोल लीजिए, याद हो जाएगा। उसके बाद चौदह अक्टूबर को हम मनाते हैं इंटरनेशनल ई वेस्ट डे। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि अभी इसको रिसेंटली हमने मनाना शुरू किया है। ये हमने 2018 से हम मना रहे हैं ई वेस्ट डे। कब से मना रहे हैं? 2018 से, ठीक है। तो 2018 से मना रहे हैं चौदह अक्टूबर को इंटरनेशनल ई वेस्ट डे के रूप में। पंद्रह अक्टूबर को दो चीजें होती हैं। देखिए हमने पांच अक्टूबर को देखा क्या होता है, इंटरनेशनल टीचर्स डे, ठीक है। और उसके दस दिन बाद फिर हमने स्टूडेंट्स के लिए भी एक दिन बना दिया। पंद्रह, पांच अक्टूबर को सॉरी हमने देखा था इंटरनेशनल टीचर्स डे होता है, और पंद्रह अक्टूबर को दस दिन बाद वर्ल्ड हमने स्टूडेंट्स डे बना दिया। और स्टूडेंट्स के साथ हमने इंटरनेशनल रूरल वुमेन्स डे भी सेलिब्रेट किया है। कौन से दो दिन सेलिब्रेट किए हैं पंद्रह को? वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे और इंटरनेशनल रूरल वुमेन्स डे।
तो आगे देखते हैं आप, यहाँ तक हो गया हमारा पांच अक्टूबर वर्ल्ड टीचर्स डे या फिर इंटरनेशनल टीचर्स डे, और ये फिर स्टूडेंट्स डे हो गया और रूरल वुमेन्स डे हो गया पंद्रह अक्टूबर को, दस दिन के बाद। फिर आता है सोलह अक्टूबर। सोलह अक्टूबर को क्या होगा? वर्ल्ड फूड डे, ठीक है। और इसकी थीम क्या है? लीव नो वन बिहाइंड। ये भी इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा गया है। तो सोलह अक्टूबर को क्या होगा? फूड डे। फूड में डबल ओ आएगा, ठीक है, फूड, और ये सोलह। तो आप कैसे इसको रिलेट कर सकते हैं कि सोलह सितंबर को आपने क्या मनाया था, याद होगा आप सब लोगों को। सोलह सितंबर को हमने ओजोन डिप्लीशन डे मनाया था, ठीक है। ओजोन डिप्लीशन कह लीजिए या फिर ozone day, basically not ozone depletion, ozone day हम मनाते हैं सोलह सितंबर को। सितंबर के बाद क्या आता है? अक्टूबर। तो जब ओजोन हमारी खत्म हो गई, हमने सोलह सितंबर को ओजोन का प्रयोग कर लिया, तो उसके एक महीने बाद हमको फूड की जरूरत पड़ गई सेम सोलह तारीख को। बहुत ही ये एब्रप्ट है, लेकिन इस तरह से आपको कुछ याद रहेगा कि एग्जैक्टली एक महीने बाद सोलह सितंबर वाला आपको मुझे पता है कि याद होगा ओजोन डे, उसके एक महीने बाद हमने डायरेक्टली फूड की जरूरत पड़ गई, तो हमने वर्ल्ड फूड डे मना लिया सोलह अक्टूबर को। और इसकी थीम क्या थी? लीव नो वन बिहाइंड। फिर हम देखते हैं सत्रह अक्टूबर को हमने सेलिब्रेट किया है international day for eradication of poverty. तो जब फूड हमने सेलिब्रेट कर लिया तो हमको पता है जो उनके पास फूड नहीं होता वो गरीब होते हैं, तो अगले दिन हमने उन गरीब लोगों के लिए सेलिब्रेट किया international day for the eradication of poverty, यानी कि गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। पहले फूड दिवस मनाया, उसके बाद हमने गरीबी उन्मूलन के लिए दिवस मनाया। तो ये सोलह और सत्रह हो गया। उसके बाद बीस अक्टूबर आता है और बीस अक्टूबर को हमने मनाया है world statistics day. World statistics day हमने बीस अक्टूबर को मनाया है। दस अक्टूबर को क्या मनाया था हमने? मेंटल हेल्थ डे, ठीक है। और अगले दिन ग्यारह तारीख को हमने क्या मनाया था? गर्ल चाइल्ड डे, ठीक है। तो आई होप आपको पूरा याद होगा, पूरे अक्टूबर के याद हो गए होंगे। चौबीस अक्टूबर को हम यूनाइटेड नेशंस डे मनाते हैं, क्योंकि चौबीस अक्टूबर को यूनाइटेड नेशंस का स्टैब्लिशमेंट हुआ था, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं क्या होता है। और ये नाइनटीन फोर्टी फाइव में यूएनओ आया था अस्तित्व में चौबीस अक्टूबर को, इसीलिए इस दिन को मनाया जाता है। और चौबीस अक्टूबर को ही हम एक और दिन मनाते हैं, वो है वर्ल्ड पोलियो डे, ठीक है। तो वर्ल्ड पोलियो डे चौबीस अक्टूबर को यूनाइटेड नेशंस डे के साथ मनाया जाता है। फिर इकतीस अक्टूबर को हम नेशनल यूनिटी डे मनाते हैं। ये सेलिब्रेट सबसे पहली बार किया गया था दो हज़ार चौदह में, और ये बर्थ एनिवर्सरी होती है सरदार पटेल की। तो याद रखिएगा इकतीस अक्टूबर को हम एकता दिवस यानी कि यूनिटी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो ये हमारे अक्टूबर के हो गए हैं। आई होप आप लोगों को लर्न हो गए होंगे। सितंबर में आते हैं अब हम। सितंबर में एक से सात सितंबर के बीच में हम नेशनल न्यूट्रिशन वीक के रूप में मनाते हैं, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह।
एक से तीन सितंबर के बीच में हम नेशनल न्यूट्रिशन मंथ के रूप में मनाते हैं। ये तीन नहीं होगा, तीस होगा, ठीक है। एक से तीस सितंबर के बीच में, मतलब पूरा महीना जो है वो हम राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। और 8 सितंबर हम इंटरनेशनल लिटरेसी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, यानी अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। तो 5 सितंबर को हमने टीचर्स डे मना लिया, तो टीचर्स का काम क्या होता है, हमको लिटरेट करना, हमको पढ़ाना लिखाना। तो तीन दिन बाद हमने फिर उसको सेलिब्रेट किया। 5 सितंबर को हमने नेशनल टीचर्स डे मनाया है। वर्ल्ड टीचर्स डे कब होता है? 5 अक्टूबर को, ठीक है। तो 5 सितंबर के बाद 8 सितंबर को हमने इंटरनेशनल लिटरेसी डे मनाया। 9 सितंबर को हमने मनाया वर्ल्ड ईवी डे, और ये जो ईवी डे है ये 2020 से शुरू हुआ है। 9 सितंबर को हमने क्या मनाया? ईवी डे। और यहाँ पर एक चीज याद कर लीजिए, हमने देखा था अभी ई वेस्ट डे, हमने इंटरनेशनल ई वेस्ट डे कब मनाया था? 14 अक्टूबर को। और
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि study for civil services के द्वारा 780 पेजेस का क्रैश कोर्स शुरू किया गया है, जो कि prelims 2023 के को फोकस में रखकर किया गया है, जो आपका 14 मई को होने वाला है। उसके लिए ये क्रैश कोर्स है स्पेसिफिकली, एंड इसको ज्वाइन कर कर आप डेफिनेटली अपने सिलेक्शन के चांसेस को बढ़ा सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत इसको ज्वाइन कर लीजिए और इन गिवन नंबर्स पर आप कांटेक्ट कर कर बाकी डिटेल्स की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।
देखिए 10 सितंबर को वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे मनाया गया, यानी विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस। हमने देखा था कि ठीक एक महीने बाद क्या मनाया जाता है इसके, 10 अक्टूबर को हमारा world mental health day, world mental health day 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो सुसाइड का रिलेशन आप मेंटल हेल्थ से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ इसको गलत वे में मत लीजिएगा, लेकिन इस तरह से आप याद रख सकते हैं। फिलहाल हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आए तो वो गलत ना हो। तो 10 सितंबर को सुसाइड प्रिवेंट किया और उसके एक महीने बाद हमने एग्जैक्टली 10 अक्टूबर को मेंटल हेल्थ डे मनाया, ठीक है। उसके बाद आता है 14 सितंबर को हिंदी दिन के दिवस के रूप में मनाते हैं, ये हम बचपन से मनाते आ रहे हैं, हमको पता है। और हिंदी दिवस के जस्ट अगले दिन हमने कहा कि इंजीनियर्स, हिंदी पढ़कर सबसे ज्यादा क्या बन रहे हैं हम, इंजीनियर्स बन रहे हैं। तो अगले दिन हमने इंजीनियर डे मना लिया है। और 15 सितंबर को ही इंजीनियर डे के साथ हमने डेमोक्रेसी डे मनाया है, इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे, ठीक है। फिर आते हैं 16 सितंबर, मैंने आपको बताया 16 अक्टूबर को हमने क्या मनाया था, हमने मनाया था 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे। उससे पहले ओजोन हमारी खत्म हो गई थी 16 सितंबर को, एक महीने पहले, तो ये याद रखिएगा। इसकी थीम क्या थी? Global support to save life on earth.
ये एक इंपॉर्टेंट दिन है और कई बार पूछा गया है, तो इसकी थीम याद रखिएगा। 2022 वाले की थीम चल रही है अभी, जो हम उल्टे मंथ्स में जा रहे हैं तो हम 2022 वाले ईयर की थीम्स देख रहे हैं, global support to save life on earth. उसके बाद 17 सितंबर को हम मनाते हैं इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनलीनेस डे। 17 सितंबर को इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनलीनेस डे। फिर 18 सितंबर को वर्ल्ड बैम्बू डे के रूप में मनाया जाता है, ये 2009 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। देखिए तो ये कुछ चीजें ध्यान से देखते हुए चलिए ताकि आपको लर्न रहे। 17 सितंबर इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनलीनेस डे और 18 सितंबर वर्ल्ड बैम्बू डे 2009 से मनाया जा रहा है। उसके बाद आता है 21 सितंबर। 21 सितंबर को हम क्या मनाते हैं? इंटरनेशनल पीस डे, अंतरराष्ट्रीय शांति दिवस। 24 सितंबर को नेशनल सिनेमा डे और 24 सितंबर को ही वर्ल्ड मैरीटाइम डे के रूप में मनाते हैं। इसके लिए मैं आपको अभी एक ट्रिक बताती हूँ। फिर 25 सितंबर को हम क्या मनाते हैं? अंत्योदय दिवस, जो कि पहली बार सेलिब्रेट हुआ था 2015 में। और 25 सितंबर को ही हम मनाते हैं वर्ल्ड रिवर डे, जो कि बेसिकली लास्ट संडे होता है सितंबर को, और लास्ट ईयर 2022 में ये हमने 25 सितंबर को मनाया है, तो ये याद रख लीजिएगा। फिर हम इसको कैसे लर्न कर सकते हैं? देखिए तो यहाँ पर एक छोटी सी कहानी टाइप का आप याद कर सकते हैं कि 21 सितंबर को आपने कहा कि आप शांति से बैठेंगे, आपको पीस चाहिए, ठीक है, तो आप दो दिन बिल्कुल शांति से रहे, 22 और 23। फिर 24 को आपने कहा नहीं है बहुत पीस हो गई, अब हमको देखना है सिनेमा, तो नेशनल सिनेमा डे हो गया। और उसी दिन आपने सिनेमा देखा और आप मैरी टाइम में भी गए, ठीक है, ये मैरी टाइम समुद्र से संबंधित है, लेकिन आप इंग्लिश वाला मैरी टाइम अच्छा टाइम में आपने स्पेंड किया, ठीक है, तो सिनेमा भी देखा और मैरी टाइम भी आपने स्पेंड किया। तो अगले दिन फिर आपको लगा कि एक दिन में हमने दो चीजें कर ली, अब सबका अंत हो गया, तो आपने अंत्योदय दिवस मना लिया। लेकिन 25 तारीख को अंत, अंत ऐसे नहीं होना था, अंत कैसे होना हो सकता है हमारा? न्यूक्लियर वेपन से, इसीलिए इस दिन हम मनाते हैं abolition of nuclear weapons day के रूप में। तो ये क्या कहानी हुई, इसको मत याद करिएगा बीच में, क्योंकि ये हमारा last September last Sunday of September आता है, तो बस इसको अलग से याद कर लीजिएगा। ये कहानी 21 से 26 तक चली। फिर से एक बार देख लेते हैं। हमने कहा हम पीस मनाएंगे 21 सितंबर को, दो दिन हम शांति से बैठे, फिर 24 तारीख को हमने कहा कि हम सिनेमा देखेंगे और अपना जो टाइम है वो मैरी टाइम के रूप में मनाएंगे, ठीक है। फिर हमने कहा अगले दिन कि चलो इन सबका अंत हो गया, लेकिन फिर हमने रियलाइज किया कि अंत करने के लिए न्यूक्लियर वेपन्स का अंत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस तरह से हमारी 21 से 26 सितंबर तक की ये छोटी सी कहानी हो गई जो हम याद कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं 26 सितंबर को ही हम वर्ल्ड एनवायरमेंट हेल्थ डे के रूप में मनाते हैं। तो अगर हम न्यूक्लियर वेपन्स को एबॉलिश करेंगे तो उनसे बहुत ज्यादा एनवायरमेंट को लॉस होगा, इसीलिए हम वर्ल्ड एनवायरमेंट हेल्थ डे उसी के साथ सेलिब्रेट करते हैं। और फिर 27 सितंबर को हम वर्ल्ड टूरिज्म डे के रूप में मनाते हैं।
तो उसी कहानी को यहाँ पर अपनी आप इंक्रीज कर सकते हैं कि जब आपने अंत कर दिया 25 को तो फिर 26 को आपने रियलाइज़ किया कि न्यूक्लियर वेपन्स का अंत इंपॉर्टेंट है और 26 को ही आपने एनवायरमेंट के लिए भी कहा कि न्यूक्लियर वेपन्स के अंत से एनवायरमेंट जो है वो हेल्दी रहेगा और 27 को आप फिर टूरिज़्म के लिए निकल गए, ठीक है। तो ये पूरी 21 से 27 तक की कहानी हो गई। फिर हम आ जाएँगे अगस्त में। अगस्त में क्या होगा? फ़र्स्ट अगस्त को क्या हुआ था? फ़र्स्ट अगस्त 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने अबॉलिश कर दिया था ट्रिपल तलाक प्रथा को। इसीलिए हम इसको मनाते हैं मुस्लिम विमेन्स राइट्स डे के रूप में। मुस्लिम विमेन्स राइट्स डे के रूप में मनाते हैं, तो ये याद रखिएगा ट्रिपल तलाक इस दिन समाप्त हुआ था। उसके बाद हम क्या देखते हैं? फिर हम सात अगस्त को मनाते हैं नेशनल हैंडलूम डे के रूप में और सात अगस्त को ही हम जैवलिन थ्रो डे के रूप में मनाते हैं। जैवलिन थ्रो हमने अभी रिसेंटली मनाना शुरू किया है। तो जैवलिन थ्रो डे हम मनाते हैं क्योंकि इसी दिन नीरज चोपड़ा ने जीता था ओलंपिक में गोल्ड मेडल सात अगस्त को, ठीक है। तो इसी दिन को कोमेमोरेट करने के लिए हम सात अगस्त को जैवलिन थ्रो डे के रूप में मना रहे हैं और जैवलिन हाथ से फेंका जाता है तो आप इससे हैंडलूम को रिलेट कर सकते हैं। दोनों दिन हम सात अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं। इसके साथ ही नागासाकी हिरोशिमा डे भी मनाए जाते हैं, वो मैंने यहाँ पर नहीं लिखे हैं और पूछे भी नहीं गए हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, आसान है, शायद आपको पता भी हो। हिरोशिमा डे मनाया जाता है छह अगस्त को और नागासाकी डे मनाया जाता है अगस्त नाइन को, ठीक है। तो इसी दिन एटॉमिक वेपन्स फेंके गए थे इन दोनों शहरों पर जापान के। तो याद रखिएगा, बस थोड़ी सी नॉर्मल सी बात थी, शायद आपको पता हो, लेकिन ध्यान रख लीजिएगा। दस अगस्त को हम मनाते हैं वर्ल्ड लायन डे के रूप में। किस रूप में मनाते हैं दस अगस्त को? वर्ल्ड लायन डे के रूप में। और दस अगस्त को ही मनाया जाता है वर्ल्ड बायोफ्यूल डे के रूप में। दो दिन हम मनाते हैं, एक हो गया लायन, एक हो गया बायोफ्यूल डे, दोनों ही दस अगस्त को मनाए जाते हैं। बारह अगस्त को हम मनाते हैं इंटरनेशनल यूथ डे के रूप में और बारह अगस्त को ही हम मनाते हैं वर्ल्ड एलिफेंट डे के रूप में। तो यूथ जो है वो एकदम एलिफेंट के समान शक्तिशाली है, इसलिए दोनों दिन हम बारह अगस्त को मनाते हैं। और तेरह अगस्त को हम मनाते हैं ऑर्गन डोनेशन डे के रूप में। ऑर्गन डोनेशन डे किसके रूप, किस दिन मनाते हैं? तेरह अगस्त को। उसके बाद हम देखते हैं कि 19 अगस्त को मनाया जाता है ह्यूमैनिटेरियन डे के रूप में। तेरह अगस्त को ऑर्गन डोनेशन डे और फिर 19 अगस्त को वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे। फिर 20 अगस्त को सद्भावना दिवस के रूप में मनाते हैं और 21 अगस्त को मनाते हैं वर्ल्ड सीनियर सिटीजन्स डे। तो सीनियर सिटीजन्स डे 21 अगस्त को मना रहे हैं और 1 अक्टूबर को क्या मना रहे हैं? इंटरनेशनल ओल्डर सिटीजन्स के लिए, ठीक है। तो 21 अगस्त world world senior citizens day और 1 अक्टूबर ओल्डर एज वाला जो दिवस था वो हमने देखा है। एग्जैक्टली उसका नाम क्या है? International day of older person. तो ये ध्यान रखिएगा, कंपैरिजन में याद रखिएगा तो आपको ध्यान रहेगा। फिर 29 अगस्त को आपको पता होगा हम मेजर ध्यानचंद की बर्थ एनिवर्सरी पर मनाते हैं नेशनल स्पोर्ट्स डे। और 1 जुलाई को हम मनाते हैं जीएसटी डे, क्योंकि इसी दिन जो जीएसटी की प्रणाली है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स की, उसको लागू किया गया था। ये सबसे पहली बार 2018 में सेलिब्रेट हुआ था। उसके बाद 10 जुलाई को हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल फिश फार्मर्स डे के रूप में। नेशनल फिश फार्मर्स डे हम कब मनाते हैं? 10 जुलाई को। 11 जुलाई हम मनाते हैं world population day. World population से दिन से एक दिन पहले हम फिश फार्मर्स डे मनाते हैं, इस तरह से याद रखिएगा। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम, पता होगा हमको, नहीं पता है तो ध्यान कर लीजिए, 11 जुलाई, ठीक है। तो 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे हो गया और उससे एक दिन पहले नेशनल फिश फार्मर्स डे के रूप में मनाया जाता है। इसकी थीम क्या रही है? वर्ल्ड पॉपुलेशन डे की थीम रही है a world of 8 billion towards a resilient future for all, harnessing opportunities. तो ज्यादा लंबी नहीं पूछी जाती है, थोड़ा सा ही याद रख लीजिए, लेकिन तब भी एक बार पूरी पढ़ लीजिएगा। Harnessing opportunities and ensuring rights and choices for all. सबसे पहली बार ये 1990 में सेलिब्रेट किया गया था वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को। उसके बाद 15 जुलाई को हम मनाते हैं वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे। तो 15 जुलाई को क्या हो गया? वर्ल्ड यूथ के स्किल्स का डे मना रहे हैं हम। फिर 18 तारीख को नेल्सन मंडेला का बर्थडे होता है, उसको हम सेलिब्रेट करते हैं नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे के रूप में। 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। 28 जुलाई को हम मनाते हैं वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे के रूप में और 28 जुलाई को ही सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे के रूप में। तो नेचर कंजर्व कर रहे हैं और साथ में हेपेटाइटिस को भी दूर कर रहे हैं, दोनों हम 28 जुलाई को कर रहे हैं। और नेचर को हम कंजर्व कब कर रहे हैं? एग्जैक्टली एक दिन पहले टाइगर को सेलिब्रेट करने से पहले हमने सोचा पहले नेचर कंजर्व कर लें, इसीलिए 29 जुलाई को हम मनाते हैं इंटरनेशनल टाइगर डे। उससे जस्ट पहले हम क्या मनाते हैं? वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे। और नेचर के साथ हम हेपेटाइटिस की भी रोकथाम कर रहे हैं, वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मना रहे हैं। तो ये हमारे जुलाई वाले हो गए, जुलाई के कम दिन थे, थोड़ा देख लीजिएगा, लर्न हो जाएंगे। उसके बाद ये आता है 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे। 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे के रूप में मनाते हैं, विश्व दुग्ध दिवस के रूप में। फिर 5 जून कई बार पूछा गया है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। इसकी थीम क्या है? ओनली वन अर्थ। और ये सेलिब्रेट कब से किया जा रहा है? 1973 से हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। फिर हम देखते हैं 7 जून को मनाते हैं हम वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, जिसकी थीम है सेफर फूड बेटर हेल्थ।
और 8 जून को वर्ल्ड ओशियंस डे। इसको आप कैसे लर्न कर सकते हैं? तो इसको हम ध्यान रख सकते हैं कि एक जून, जून क्या होता है, छठा महीना होता है। तो एग्जैक्टली अगर हम देखें तो छह महीने में बच्चे को क्या चाहिए होता है? जो छोटे बच्चे होते हैं छह महीने के, उनको छह महीने में क्या चाहिए होता है? दूध। तो उस इसीलिए हम एग्जैक्टली छह महीने वाले दिन, छह महीने का जो पहला दिन होता है हम वर्ल्ड मिल्क डे मनाते हैं। और जब मिल्क डे मना लेते हैं, फिर पूरा एक हफ्ते रुकते हैं सात तारीख तक, तो हमको लगता है नहीं अब दूध पी लिया है, अब हमको फूड सेफ्टी भी करनी जरूरी है, सिर्फ दूध से काम नहीं चलेगा, फूड सेफ्टी भी इंपॉर्टेंट है। इसीलिए एग्जैक्टली सातवें दिन हम मनाते हैं सात जून को वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे। और ये बीच में पांच जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है, इसको अलग से लर्न कर लीजिएगा, शायद आपको लर्न भी हो क्योंकि कई बार पूछा गया है। तो उसके बाद हम देखते हैं आठ जून को हम मनाते हैं वर्ल्ड ओशियंस डे के रूप में, बारह जून को मनाया जाता है वर्ल्ड डे अगेंस्ट लेबर के रूप में, श्रम के विरुद्ध विश्व दिवस के रूप में, यानी वर्ल्ड डे अगेंस्ट लेबर। और सत्रह जून को हम मनाते हैं world day to combat desertification and drought. तो ध्यान रखिएगा आठ जून को हो गया वर्ल्ड ओशियंस डे, बारह जून को हो गया वर्ल्ड डे अगेंस्ट लेबर, सत्रह को हो गया world day to combat desertification and drought. फिर बीस जून को हम मनाते हैं वर्ल्ड रेफ्यूजी डे के रूप में। रेफ्यूजी डे कब मनाते हैं? बीस जून को। और इक्कीस जून को आपको पता है इंटरनेशनल योगा डे मनाते हैं हम। दो हज़ार पंद्रह से सेलिब्रेट किया जा रहा है, ये लॉन्गेस्ट डे भी होता है और इसकी थीम क्या थी? योगा फॉर ह्यूमैनिटी। सत्ताईस जून को हम मनाते हैं MSME day, international MSME day. उसके बाद उनतीस जून को हम मनाते हैं नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे। तो इसको आप कैसे ध्यान रख सकते हैं कि इक्कीस जून को आपने योगा करने के बाद एमएसएमई इंटरप्राइज डाला आपने, medium small micro small and medium enterprise डाला सत्ताईस तारीख को, पूरे पांच दिन के गैप के बाद, पांच छह दिन के गैप के बाद, और उसके बाद एक दिन छोड़कर फिर आपने उसके स्टैटिस्टिक्स काउंट किए कि आपको कितना बेनिफिट हुआ। इस तरीके से आप ध्यान रख सकते हैं। इंटरनेशनल योगा डे आपको पता होगा इक्कीस तारीख को, उसके बाद सत्ताईस तारीख को आप एमएसएमई डालेंगे अपना, और फिर अगले दिन एक दिन छोड़कर उनतीस तारीख को आप उसके स्टैटिस्टिक्स काउंट करेंगे। फिर हम आ जाते हैं मई में। तीन मई को क्या सेलिब्रेट किया जाता है? प्रेस फ्रीडम डे। प्रेस की फ्रीडम हम तीन मई को मनाते हैं और सात मई को हम मनाते हैं वर्ल्ड एथलेटिक्स डे। ठीक है, सात अगस्त को हमने क्या मनाया है? नीरज चोपड़ा ने उस दिन ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था, तो हम जावलिन थ्रो डे के रूप में मनाते हैं और नेशनल हैंडलूम डे भी मनाते हैं उसी दिन। तो उसी से आप रिलेट कर सकते हैं कि दो महीने पहले, जून जुलाई, तीन महीने पहले हम लगभग एथलेटिक्स डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं सात मई को। फिर आता है हमारा ग्यारह मई।
11 मई को मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे के रूप में और 21 मई को सेलिब्रेट करते हैं नेशनल एंटी टेररिज्म डे। तो 11 मई को हो गया नेशनल टेक्नोलॉजी डे और 21 मई को हो गया एंटी टेररिज्म डे। 22 मई को मनाते हैं international day for biological diversity. ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये 22 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। और इसके अगले दिन हम मनाते हैं 23 मई को टर्टल डे। 28 मई को मनाया जाता है मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे के रूप में। 29 मई को मनाते हैं इंटरनेशनल एवरेस्ट डे। और 31 मई ये भी बहुत बार पूछा गया है, दो तीन बार पूछा गया है कि वर्ल्ड नो टोबैको डे कब सेलिब्रेट करते हैं, तो 31 मई को करते हैं। इनको रट लीजिएगा। 11 को हो गया नेशनल टेक्नोलॉजी डे, 21 को हो गया नेशनल एंटी टेररिज्म डे, 22 को हो गया बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे और 23 को हो गया जस्ट अगले दिन टर्टल डे। फिर 28 मई को हो गया मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे और 29 मई को हो गया एवरेस्ट डे और 31 को हो गया वर्ल्ड नो टोबैको डे। फिर देखते हैं अप्रैल जो सबसे रीसेंट है, जिसको मैंने पिछली बार इंक्लूड नहीं किया था, ये रीसेंट करंट अफेयर का टॉपिक भी हो गया आपका और ये डेज भी हो गए, तो देख लेते हैं इनको। 2 अप्रैल को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड ऑटिज्म awareness डे के रूप में और इसकी थीम क्या है, ये अप्रैल जो देख रहे हैं ये हम लोग 2000 जो 23 चल रहा है उसके हिसाब से देख रहे हैं, तो इसकी हमारे थीम्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगी। तो इसकी थीम क्या है, transformation toward a neuro inclusive world for all. तो ऑटिज्म डे 2 अप्रैल को मनाया जाता है और इसकी थीम ट्रांसफॉर्मेशन से है, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन और पूरा सेंटेंस क्या है, toward a neuro inclusive world for all. 4 अप्रैल को हम क्या मनाते हैं, माइन awareness. माइन मतलब खान जागरूकता से संबंधित। 4 अप्रैल को दिन मनाया जाता है और नेशनल मैरीटाइम डे मनाया जाता है 5 अप्रैल को। यहाँ पर आपको एक चीज याद आ रही होगी, हमने वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी डिस्कस किया है, जब मैंने आपको बताया था कि आप 21 सितंबर को पीसफुल रहकर और फिर 24 को सिनेमा देखेंगे और मैरीटाइम सेलिब्रेट करेंगे। तो वो जो 24 सितंबर को था वो हमारा था वर्ल्ड मैरीटाइम डे। 24 सितंबर वर्ल्ड मैरीटाइम डे है और 5 अप्रैल को है नेशनल मैरीटाइम डे। देखिए मुझे पता है थोड़ा कंफ्यूजिंग है, लेकिन एक बार आप खुद भी बोलकर देखिए तो कंफ्यूजन नहीं होगा, आपको याद रहेगा। नेशनल मैरीटाइम डे 5 अप्रैल और 24 सितंबर वर्ल्ड मैरीटाइम डे। फिर हम आते हैं 7 अप्रैल वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाते हैं। इसको सबसे पहली बार 1950 में सेलिब्रेट किया गया था और इस बार इसकी थीम क्या है, हेल्थ फॉर ऑल। देखिए 7 अप्रैल आप कैसे याद रख सकते हैं, जब अपने अप्रैल से आप अपने कर लीजिए और साथ जब अपनों का साथ नहीं हो तो फिर इंसान की हेल्थ अच्छी नहीं रह पाती है, राइट। तो वर्ल्ड हेल्थ डे 7 अप्रैल, थीम क्या है, हेल्थ फॉर ऑल। और उसके हेल्थ मनाने के 3 दिन बाद हमें किसकी जरूरत पड़ रही है, होम्योपैथी की, क्योंकि कोई और चीज काम नहीं आ रही है तो हम होम्योपैथी मेडिसिन लेंगे 10 अप्रैल को। वर्ल्ड होम्योपैथी डे हो गया। उसके बाद देखते हैं।
होम्योपैथी हमने 10 तारीख को ले ली और 11 तारीख को फिर क्या हुआ, 11 तारीख को दो चीजें हो गई। एक तो होम्योपैथी के बाद भी पार्किंसंस डिजीज हो गया, पार्किंसंस डे मनाते हैं और मदरहुड डे मनाते हैं। ठीक है, पार्किंसंस डे और मदरहुड डे 11 अप्रैल को मनाए जाते हैं। ये 2003 से सेलिब्रेट किए जा रहे हैं। ये वर्ल्ड पार्किंसंस डे है और ये है नेशनल सेफ मदरहुड डे। फिर हम आगे बढ़ेंगे, 14 अप्रैल को बी आर अंबेडकर जयंती के रूप में मनाया जाता है। 17 अप्रैल को है हीमोफीलिया दिवस और 18 को है वर्ल्ड हेरिटेज डे। ठीक है, तो देखिए 7 अप्रैल को एच से एक हो गया हेल्थ डे, 10 अप्रैल को हो गया होम्योपैथिक डे, 17 को फिर हो गया, 7 के बाद 17 को हो गया हीमोफीलिया डे और अगले हट-, 18 को हो गया हेरिटेज डे। तो एच से बहुत सारे डेज हैं अप्रैल में, ध्यान रखिएगा। 19 अप्रैल को हो गया वर्ल्ड लीवर डे। ठीक है, फिर हम देखते हैं 21 अप्रैल को हो गया नेशनल civil services डे। इसकी थीम क्या थी इस बार? Empowering citizens and reaching the last mile. Empowering citizens and reaching the last mile. उसके बाद 22 अप्रैल में आते हैं। 22 अप्रैल को हम वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। याद रखिएगा 22 मई को सेलिब्रेट करते हैं हम बायोडाइवर्सिटी डे और 22 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं अर्थ डे के रूप में। इसकी थीम क्या रही है? इन्वेस्ट इन अ प्लैनेट। क्या थीम रही है? इन्वेस्ट इन अ प्लैनेट। 23 अप्रैल को क्या हो गया फिर? बुक एंड कॉपीराइट डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं और 23 अप्रैल को ही हम इंग्लिश लैंग्वेज डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज को ही हम कॉपी करते हैं, इसीलिए उसी दिन हम कॉपीराइट डे भी मनाते हैं। फिर 24 अप्रैल को नेशनल पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन हमारी पंचायती राज व्यवस्था लागू हुई थी। और इस बार इसकी थीम क्या थी? पंचायतों के संकल्पों की सिद्धि का उत्सव। एक बार पढ़ लीजिए तो आप ऑप्शन टिक कर लेंगे सही वहां पर। 25 अप्रैल को हम मनाते हैं वर्ल्ड मलेरिया डे के रूप में और इस बार मलेरिया डे की थीम क्या रही है? Time to deliver zero malaria, invest, innovate and implement. Time to deliver zero malaria theme रही है वर्ल्ड मलेरिया डे 25 अप्रैल को। फिर आता है 26 अप्रैल को। 26 अप्रैल को मनाया गया वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में और इस बार थीम क्या थी? Celebrating creativity and innovation. Celebrating creativity और इनोवेशन इसकी थीम रही है। कई बार इंग्लिश वाला ही लिखा आ जाता है, इसलिए हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी इंग्लिश वाला थोड़ा ध्यान दीजिएगा। 28 अप्रैल को फिर हम मनाते हैं world day for safety and health at work के रूप में और 29 को मनाते हैं इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी डे। 30 अप्रैल को वर्ल्ड वेटरिनरी डे यानी कि पशु चिकित्सा दिवस।
और 30 अप्रैल को ही दो दिन बनते हैं, एक हो गया आयुष्मान भारत दिवस। तो ये दोनों दिन हो गए हमारे 30 अप्रैल को। तो इनको एक बार ध्यान से देख लीजिएगा सारे डेज। फिर आगे देख लेते हैं, क्वेश्चंस कुछ डिस्कस करेंगे क्योंकि हर साल ही पूछा जाता है लगभग ईयर से, ये डेज से संबंधित, तो देख लेते हैं। 18 अप्रैल, 22 मई, 29 जुलाई और 5 दिसंबर, सारे ही डेज हमने डिस्कस किए हैं। ये हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी देख लीजिएगा, मैच कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने आपको बताया 22 में बहुत बार पूछा गया है, तो सबसे पहले इसको टिक कर लीजिए, इंटरनेशनल डे ऑफ बायोडाइवर्सिटी। और 29 जुलाई क्या हो गया, इंटरनेशनल टाइगर डे। 18 अप्रैल को अभी मैंने बताया है वर्ल्ड हेरिटेज डे होता है और 5 दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। तो इससे हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए का 2 आ रहा है, ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे। देखिए मैंने बताया वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे पूछा गया है, ये कब मनाया जाता है, 22 मई को। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हम एक current अफेयर का टॉपिक देखेंगे। वैसे तो अप्रैल मंथ हमारा हो गया है, इसमें current affairs ही थे जो रीसेंट थीम्स हमने डिस्कस करी हैं, लेकिन हम एक बार current अफेयर का टॉपिक देख लेंगे जो हमने अपने पिछले वीडियो में नहीं किया था क्योंकि वो वीडियो हमारा बहुत लंबा हो गया था। तो हम आज ये डिस्कस करेंगे eighth ICC women's T twenty world cup जो 2023 का फरवरी मंथ में हुआ है। इससे संबंधित क्वेश्चंस आने की बहुत संभावना रहती है और ये थोड़ा हमारे लिए इंपॉर्टेंट भी हो जाता है, इसलिए हम आज इसको डिस्कस कर रहे हैं। याद रखिएगा ये साउथ अफ्रीका में हुआ था, एट्थ हुआ है विमेन्स का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, कहां पर, साउथ अफ्रीका में। और फाइनल जो मैच था वो केप टाउन में हुआ था, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, साउथ अफ्रीका में पूरे मैचेस कंडक्ट हुए, ये याद रखिएगा। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने इसको जीता, इस फाइनल में साउथ अफ्रीका को ही हराकर ऑस्ट्रेलिया ने ये जीता है और ये छठी बार है कि ऑस्ट्रेलिया ने इसको जीता है, जबकि ये तीसरी बार लगातार जीता है, यानी कि ये तीसरा मैच लगातार जीता है। और कॉन्सिक्यूटिव टर्म्स में देखें तो एक बार तीन बार ये जीत चुका है और अब ये तीसरी बार लगातार जीता है, इसकी वजह से ये टोटल छठी जीत है ऑस्ट्रेलिया की। इसमें पार्टिसिपेंट्स 10 रहे हैं और प्लेयर ऑफ द series कौन रहा है, एशले गार्डन, गार्डनर, जो कि ऑस्ट्रेलिया की ही है और ऑस्ट्रेलिया नहीं जीता है, वहीं की प्लेयर ऑफ द series है। ये बाइनियल चैंपियनशिप होती है, अगला जो एडिशन है 2024 का कहां पर होगा, बांग्लादेश में, राइट। तो ये याद रखिएगा इसका पॉइंट। इसके साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो गया है। मैं प्रयास करूंगी जितने ज्यादा से ज्यादा टॉपिक्स जितनी जल्दी से जल्दी ला सकूं, एंड आप लोग पढ़ते रहिए अच्छे से। ऑल द बेस्ट, हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you so much.